vitamin और पोषक तत्व मिलकर हमारे शरीर को स्वस्थ रखते हैं। इनकी कमी होते ही हमारा शरीर हमें सचेत कर देता है। परंतु विटामिन बी ट्वेल्व एक ऐसा तत्व है जिसकी कमी का पता आसानी से नहीं चलता है। यह शांत रहकर धीरे-धीरे घटता जाता है और उसी तरह शरीर को प्रभावित करता है। इसका असर शारीरिक स्वास्थ्य पर तो पड़ता ही है, मस्तिष्क को भी कई तरह से नुकसान पहुंचाता है। रिसर्च के अनुसार लगभग सैंतालीस परसेंट भारतीय विटामिन बी ट्वेल्व की कमी से ग्रसित हैं। केवल 26 परसेंट लोगों में बी ट्वेल्व लेवल पर्याप्त पाया गया है। हमारे देश में बी ट्वेल्व की कमी एक गंभीर स्वास्थ्य जोखिम बन रही है, जिसका समाधान किया जाना जरूरी है। तो आइए जानते हैं क्यों जरूरी है विटामिन बी ट्वेल्व। लाल रक्त कोशिकाएं, तंत्रिकाएं, डीएनए बनाने, मस्तिष्क के कार्य और अन्य कार्यों को पूरा करने के लिए बी ट्वेल्व की आवश्यकता होती है। आमतौर पर विटामिन बी ट्वेल्व छोटी आंत के अंतिम भाग में अवशोषित हो जाता है। वहीं अतिरिक्त बी ट्वेल्व लिवर में इकट्ठा हो जाता है, ताकि शरीर को जब उसकी आवश्यकता हो वो उसका इस्तेमाल कर सके। औसत वयस्क को प्रतिदिन 2.4 माइक्रोग्राम विटामिन बी ट्वेल्व की आवश्यकता होती है। गर्भवती या स्तनपान करा रही महिलाओं को इसकी आवश्यकता अधिक होती है। शिशुओं और बच्चों के लिए आवश्यक बी ट्वेल्व की मात्रा उनकी उम्र के आधार पर अलग-अलग होती है। औसत वयस्क को प्रतिदिन 2.4 माइक्रोग्राम विटामिन बी ट्वेल्व मिलना चाहिए। अधिकांश विटामिनों की तरह बी ट्वेल्व शरीर द्वारा नहीं बनाया जा सकता है। इसे भोजन या सप्लीमेंट से प्राप्त किया जाता है। बी ट्वेल्व की कमी को खून की जांच में सीबीसी यानी कंप्लीट ब्लड काउंट और विटामिन बी ट्वेल्व टेस्ट द्वारा जांच किया जा सकता है। यदि खून में बी ट्वेल्व की मात्रा 200 पिकोग्राम प्रति मिलीलीटर से कम है तो शरीर में विटामिन बी ट्वेल्व की कमी है। इसकी पूर्ति के लिए डॉक्टर द्वारा टैबलेट और इंजेक्शन की सलाह दी जाती है। Thank you.